उड़ापु शेहर से सते बेदला खुर्द गाउं को रामगीरी से जोनने वाली पूलिया के निर्मान को लेकर रास्ता साफ हो गया है जल्देही शेत्र के लोगों को युआईटी द्वारा पूलिया बनाकर एक बड़ी सोगात व्यदान की जाएगी युआईटी के ओर से पूलिया निर्मान के लिए 92 लाख रुपे की 30 स्वीक्रती भी जारी कर दी गए ग्रामवास्यों की इस विकट समस्या को दूर करने में बढ़गाव उप्रधान प्रतापसी राठोर की महत्तपुन भूमिका रही है वही मावली विदाएक धर्णारेंट जोशी ने भी इस मुद्डे को जटल समस्या को विदान सभा में उठाये था राठोर ने इसको लेकर यूआइटी के ततकारिन सचीव अरुन हसीजा और तकनीकी अधिकारियों को मौके पर लाकर पूलिया निर्मान का सर्वे भी करवाया था इसके रावा राठोर ने पिछले दिनों यूआइटी के सचीव नित्येंद्र पाल सीह से मुलाकात कर बारिच से पहले इस पूलिया का निर्मान की मांगी थी जिस पर यूआइटी ने इस पूलिया निर्मान को हरी जंडी भी दे दी पूलिया निर्मान की तस्वीर साफ होने से शेतर के लोगों में खुशी की लहर दोर पड़ी है बढ़गाओं प्रधान प्रदाप से राठों ने बताये कि बेदला खुर्द पंचायद से रामगीरी का इलाका बहुतिक द्रश्टी से कटा हुआ है यही नहीं इस पूलिया का निर्मान नहीं होने की वजह से शेतर की किसानों और ग्रामेनों को काफी परिशानियों का सामना भी करना पड़ता है इसके रावार रामगीरी में UIT के अत्रगत आने वाली कई कोलोनिया है जुने भी इस पूलिया के नहीं होने से काफी दिकते होती रही है राठों ने इस पर खुशी जदाते हुए इस समस्या से सरुकार रखने वाले जिला करेक्टर तारचन मीरा UIT सचीव नितेंदर पाल सीह, ततकालिन सचीव अरुन कुमार हसीजा और मावली के विधायक धर्मनारं जोशी का आभार व्यक्त किया यह हम सब के लिए बड़ा ही आज खुशी का दिन है UIT द्वारा एक बहु प्रतिक्षित रामगिरी की पुल्या की निर्मान की मांग जो है वो पिछले लंबे समय से की जा रही थी उसे सोगात की रूप में UIT के अधिकारियों ने जिला कलेक्टर मोदे ने सची साब दोरा जो है हमें दी गई है करीब बर्राणू लाक रुपई की लागत की अब पुल्या निर्मान जो है उसकी स्विकर्ती अब जारी हो चुकी है मैं UIT का इस मोके पर आबार व्यक्त करना जाऊंगा रामगीरी की जो ये पुल्या है इसको लेकर पिछले लंबे समय से हम सभी लोग प्रयास रथ थे कि किसी भी तरीके से इस पुल्या का अगर निर्मान होता है तो नीसंदे जो लोग हैं क्योंकि इसके आसपास कहीं गाव के जो लोग हैं इसके अलवा बेदला खुर्द और रामगीरी की कनेक्टिविटी जो है बारिस के समय में 4-5 महीने का जो समय होता है उसमें काफी दिक्कत जो होती है लोगों को इदर से उदर आने में इसके अलावा एक U-turn जो है वो पूरा यहां से बनता है जब रामगीरी के वाशिंदों को यहां पर आना पड़ता है तो पूरा बढ़गाव और बेदला का चकर काटने के बाद वो बेदला खुर्द पंचायत में आता है तो नीसंदे एक बढ़ी कह सकते हैं कि समस्या जटिल समस्या यह थी और फिछले लंबे समय से हम लोग इसकी मांग कर रहे थे अरुन हसीजा जो ततकालीन सचीव है UAT के इसके अलावा जो भी तकनी की करमचारी है उन सबका विजीड भी यहाँ पर डेर्डवर्स पहले कराया गया था और इसके बाद कुछी समय पूर्व जो है जो UAT के सेकेटरी है नितेंदर पाल सिंग जी मेरे द्वारा भी इस जटिल समस्या से उनको आउगत कराया गया था तो इसको लेकर कह सकते हैं कि जो सवेदन शील अधिकारी है चाई जीला कलेक्टर हो UAT के ततकालिन सचीव हो वर्तमान सचीव हो सभी लोगों ने इसे गंबिर्ता से लिया और अब एक बढ़रानू लाख रुपई की लागत से जो है इस पूलिया का निर्मान जो है वो यहाँ पर होगा तो निसंदे एक बड़ी समस्या जो है उसका समादान होने वाला है मैं बेदला खुर्दी की जनता की ओर से रामगिरी की जनता की ओर से सभी अध्योकारेव का आकाश बर आभार प्रकट करना चाओंगा मैं आभार प्रकट करना चाओंगा मावली के लोकप्रिय विदायक आदर्नी धर्म नांजी जोशी का जिनोंने इस मुद्दे को विदान सभा में भी उठाने का प्रियास किया था उन्होंने उठाया और उसके बास यूईटी ने भी इसे गंबिरता से लिया तो कैसकते हैं कि एक बड़ी समस्या का समादान जो है वो यहां पर हुआ है पुना सभी लोगों का जो है मैं आभार व्यक्त करता हूं इस मुद्दे धन्यवाद